नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका gyan tree यूट्यूब चैनल के MCQs में। हम आज मध्य युगीन इतिहास की बात करेंगे, जो कि पूछे जाने वाली परीक्षाओं में बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक होगा और इससे आपने विभिन्न परीक्षाओं में प्रश्न भी देखे होंगे जो कि मध्ययुगीन इतिहास से आते हैं, जिसमें सल्तनत, मुगल, मराठा आदि बहुत से ऐसे टॉपिक हैं जो कि पूछे ही पूछे जाते हैं। चलिए हम बात करते हैं। पहला हमारा प्रश्न है कि हसन निजामी और फ़ख्र ए मुदब्बिर किसके दरबारी कवि थे? हसन निजामी और फ़ख्र ए मुदब्बिर किसके दरबारी कवि थे? दोस्तों, आप जो ये चैनल देख रहे हैं इसकी यदि आप पीडीएफ चाहते हैं पाना तो इसके लिए टेलीग्राम चैनल का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जा कर के उसे ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरी बात, यदि आप लगातार ऐसे ही अच्छे अच्छे question UPSC, state PCS, SI, railway, police आदि एग्जाम के लिए चाहते हैं और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। ठीक है, तो किसके दरबारी कवि थे? ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन या अलाउद्दीन खिलजी। तो यहाँ सही होगा हमारा कुतुबुद्दीन ऐबक। आप भी हमारे साथ आंसर को कमेंट बॉक्स में देते रहें, जिससे आपका भी स्वाकलन होता रहेगा। मोहम्मद गौरी ने पहली बार भारत पर कब आक्रमण किया? ऑप्शन ए है ग्यारह सौ बहत्तर, ग्यारह सौ पचहत्तर, ग्यारह सौ अठहत्तर या ग्यारह सौ बयासी। तो जो पहली बार आक्रमण किया था वो ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में किया मोहम्मद गौरी ने, और कहाँ किया था तो वो जगह थी मुल्तान। जो पहला आक्रमण हुआ था वो मुल्तान पर हुआ था और उस समय वहाँ पर करमाथी जाति के मुस्लिम शासकों का राज्य था। किसका था? तो करमाथी या करमाथ भी कह देते हैं, करमाथ जाति के मुसलमानों का वहाँ पर शासन था। कहाँ पर? तो मुल्तान में। क्लियर। किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? बहुत ज़्यादा पूछा गया और बढ़िया प्रश्न है। किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? ऑप्शन ए है अकबर, बी जहांगीर, सी शाहजहां या डी औरंगजेब। कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो इसमें जो सही आंसर है वो है बी ऑप्शन, जहांगीर। जहांगीर के काल को मुगल कला काल का चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है।
किसका काल मुगल वास्तुकला का स्वर्णकाल कहा जाता है? Option A Akbar, B Jahangir, C Shahjahan और डी औरंगजेब। तो सर्वाधिक जो बड़ी इमारतें बनाई गई <clears throat> वो किसके काल में बनी? शाहजहां के काल में। तो इसके काल में जो बनी बड़ी इमारतें हैं उनमें से नंबर एक हमारा कौन है? ताजमहल, जो आगरा में है, ताजमहल आगरा। दूसरा है हमारे पास लाल किला, लाल किला जो कहाँ है? दिल्ली में। तीसरा है हमारे पास मोती मस्जिद, मोती मस्जिद कहाँ है? आगरा में। ये प्रमुख हैं आगरा में मोती मस्जिद। और चौथा हमारे पास है जामा मस्जिद, जामा मस्जिद कहाँ है? जामा मस्जिद है दिल्ली में। क्लियर। मोहम्मद बिन कासिम ने भारत पर आक्रमण कब किया? पहला है 711 ईस्वी, 712 ईस्वी, 713 ईस्वी, 714 ईस्वी। तो जो सही है वो है 712 ईस्वी, ऑप्शन बी। इसका जो ऑप्शन आक्रमण हुआ था वो सिंध प्रांत पर हुआ था। किसके खिलाफ हुआ था? तो राजा दाहिर उस समय सिंध के शासक थे। लिंगराज मंदिर किस प्रदेश में है? Option A Orissa, option B Andhra Pradesh, option C Uttar Pradesh या ऑप्शन डी कर्नाटक। जो इसमें सही है वो है ऑप्शन ए उड़ीसा। लिंगराज मंदिर उड़ीसा में है। उड़ीसा में यदि पूछा जाए लिंगराज का मंदिर कहाँ है तो उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में स्थित है लिंगराज का मंदिर। इसे जजति केसरी ने बनवाया था। किसने बनवाया था? तो जजति केसरी ने लिंगराज मंदिर बनवाया था। और ये कब बना था? तो यह जो है ये 11वीं सदी में बनाया गया और इसके कुछ हिस्से लगभग 1400 साल पुराने हैं। 11वीं सदी में बना और इसके कुछ हिस्से हैं जो कि 1400 साल पुराने हैं। नटराज की कांस्य मूर्ति किस वंश से संबंधित है? नटराज की कांस्य मूर्ति किस वंश से संबंधित है? कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका प्रश्न है। चोल वंश, चेर वंश, पांड्य वंश या राष्ट्रकूट वंश। तो जो नटराज की मूर्ति है उसका संबंध चोल वंश से है। नटराज का अर्थ होता है तांडव नृत्य की मुद्रा में शिव।
तांडव नृत्य की मुद्रा में शिव। जिन मित्रों ने अभी तक Medieval History या मध्ययुगीन इतिहास के लेक्चर्स नहीं पढ़े हैं, वो डायरेक्ट जाकर के मध्यकालीन इतिहास या Medieval History नामक प्लेलिस्ट में बना हुआ है, वहाँ से जाकर के लेक्चर पढ़ सकते हैं। एमसीक्यू में जाकर, एमसीक्यू प्लेलिस्ट में एक बना है, वहाँ से जाकर आप प्रश्न उत्तर दे सकते हैं। यदि आप किसी राज्य विशेष के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उस राज्य के जाकर के स्टेट एमसीक्यू नाम से प्लेलिस्ट में बना है, वहाँ से जाकर पढ़ सकते हैं। ठीक है। अमोघ वर्ष हर्ष किस वंश से संबंधित था? अमोघ वर्ष किस वंश से संबंधित था? Option A Rashtrakuta, option B Chola, option C Chera या ऑप्शन डी पांड्य। तो इसका संबंध था अमोघ वर्ष का राष्ट्रकूट वंश से, और इस वंश का यह क्या था? तो संस्थापक था। ब्रिटेन की रानी एलिजाबेथ प्रथम किसके समकालीन थी? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या औरंगजेब? किसके समकालीन थी? बताइएगा जरूर कमेंट बॉक्स में। इसमें जो सही आंसर है वो कौन है? अकबर। एलिजाबेथ प्रथम जो थी, इनका शासनकाल जो चला वो चला पंद्रह सौ अट्ठावन से लेकर सोलह सौ तीन ईस्वी तक इंग्लैंड की रानी रहीं और ये अकबर के समकालीन होती हैं। अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खान और थानेश्वर किसके दरबार में थे? किसके दरबार में थे? ऑप्शन है अकबर, जहांगीर, शाहजहां या औरंगजेब। तो ये तीन के तीनों लोग ये अकबर के दरबार में रहते थे। किताबुल हिंद की रचना किसने की? ऑप्शन ए है Albaran, option B Alberuni, option C Amir Khusro, option D Ibn Battuta. जो इसमें सही है वो है अलबरूनी। अलबरूनी ने सर्वप्रथम भारतीय संस्कृत का अध्ययन किया था। अलबरूनी महमूद गजनवी के साथ भारत आया था और इसने ही किताब उल हिंद की रचना की। किस सल्तनत कालीन राजा ने अपने अमीरों के बीच उसकी इजाजत के बिना दावतों त्योहारों को मनाने पर रोक लगा दी थी? बिना उसकी इजाज़त के न दावत होगा न त्योहार आप मना सकते हैं। ये बात किस शासक ने कही थी सल्तनत के? फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या बलबन?
तो जो इसमें सही है वो है अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन अपने राज्य के विद्रोह को दबाने और विद्रोहों की आशंका से बचने के लिए अमीरों के बीच दावतों पर रोक लगा दी थी। अलाई दरवाजा किसका प्रवेश द्वार है? Option A Qutub Minar, B Jama Masjid, C Lal Qila या डी ताजमहल। इसमें जो सही है हमारा वो है ए ऑप्शन कुतुब मीनार। अलाई दरवाजा कुतुब मीनार का प्रवेश द्वार है। इसे सन 1311 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था। किसने बनवाया था? कुतुब मीनार को जो बनवाया था वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था, जिसका निर्माण पूर्ण इल्तुतमिश ने कराया। लेकिन जब अलाई दरवाजा की बात आती है तो इसका निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने कराया था। बाबर ने भारत का सबसे भारत बाबर ने भारत का सबसे शक्तिशाली राजा किसे बताया है? बाबर की जो बाबरनामा है उसमें किसने किसे इसने सबसे शक्तिशाली माना? ऑप्शन ए कृष्णदेव राय, राणा सांगा, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। सबसे शक्तिशाली उसने कृष्णदेव राय को माना था। कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के सबसे महान राजा थे। उनके राज्य वर्तमान समय में जिसे हम तमिलनाडु तमिलनाडु, केरल केरल, उड़ीसा और कर्नाटक, उड़ीसा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश में फैला हुआ था। तो आप ये देखें तो जाहिर सी बात आपको लगेगा कि तमिलनाडु, केरल, उड़ीसा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश ये पांच राज्य अगर जो आज के समय आप मिला लें, आंध्र प्रदेश वो जिसमें तेलंगाना पृथक नहीं है, तो अपने में बहुत बड़ा भूभाग हो जाता है और लगभग पचास प्रतिशत से ज़्यादा ज़्यादा समुद्री भाग भी हिस्से में आता है। तो बाबर ने कृष्णदेव राय को भारत का सबसे शक्तिशाली राजा इन्हीं कारणों से बताया था। <clears throat> निम्नलिखित शहरों में से एक प्रसिद्ध स्मारक रूमी दरवाजा कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है लखनऊ, बी है दिल्ली, सी आगरा या डी मथुरा। तो जो रूमी दरवाजा है वो कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, जो लखनऊ में स्थित है और ये अवधी वास्तुकला से बना हुआ है। किससे बना है? तो अवधी अवधी वास्तुकला से बना हुआ है।
फिरदौसी मंजिल किस मुगल राजा को कहा जाता है? फिरदौस मंजिल किस मुगल राजा को कहा जाता है? मोहम्मद शाह रंगीला, शाह आलम द्वितीय, अकबर द्वितीय या बहादुर शाह प्रथम? तो जो ये कहा जाता है, ये कहा जाता है शाह आलम द्वितीय को। शाह आलम द्वितीय एक मुगल सम्राट था जिसे अंग्रेजों के हाथ बक्सर युद्ध में हार मिली थी। बक्सर बिहार में ये युद्ध हुआ था। नेक्स्ट है, मेहरुन्निसा किस नाम से प्रचलित थी? Option A Noorjahan, option B Maryam Zamani, option C Salima या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो मेहरुन्निसा को नूरजहां नाम से जाना जाता था। मेहरुन्निसा शेर अफगान की विधवा और जहांगीर की पत्नी थी। जहांगीर ने इन्हें नूरजहां की उपाधि दी। मेहरुन्निसा या नूरजहां पत्नी किसकी थी? तो पत्नी थी ये जहांगीर की। शराब गुटका किस रहस्यवादी कवि की हस्तलिपि है? शराब गुटका किस रहस्यवादी कवि की हस्तलिपि है? भगत पीपा की, कबीर की, सूरदास की या इनमें से कोई नहीं। इसमें जो सही है वो है भगत पीपा। कबीर किसके शिष्य थे? Option A Ramanand, option B Vallabhacharya, option C Chaitanya Prabhu, option D इनमें से कोई नहीं। तो कबीर जो थे वो रामानंद के शिष्य थे। रामानंद भक्ति काल के प्रमुख संत थे और कबीर के शिष्य, कबीर के जो हैं बारह शिष्य थे। यदि कबीर के शिष्य पूछा जाए कितने थे तो बारह थे। कबीर के शिष्यों का नाम है अनंतनांद, ससरूरानंद, सुखानंद, नरारी दास, भवानंद, भगत पिपा, रौन, धन्ना, रविदास और दो महिला शिष्य सुसुवरी और पदवती थे। अकबरनामा किस भाषा में है? अकबरनामा किस भाषा में है? जैसे बाबरनामा पूछते हैं किस भाषा में है, तो वो तुर्की में है। हमसे यहाँ पूछा है कि अकबरनामा किस भाषा में है, तो दोस्तों याद रखेंगे कि अकबर बाबर के बाद की जितनी हैं उनको फारसी में लिखा गया है। बाबरनामा तो तुर्की में थी, ये फारसी में है जिसे अबुल फजल ने लिखा था। किसने लिखा था? तो अबुल फजल ने।
मोहम्मद गोरी का अंतिम अभियान किसके खिलाफ था? Option A Khokhar, option B Bhatti, option C Pathan, option D Jat. तो मोहम्मद गोरी का जो आखिरी अभियान था वो खोखरों के खिलाफ था, जो 1206 ईस्वी में हुआ था। महमूद गजनवी के साथ कौन भारत आया? महमूद गजनवी के साथ कौन भारत आया? अलबरूनी, अमीर खुसरो, इब्न बतूता या इनमें से कोई नहीं। तो उसके साथ जो आया था वो कौन आया था? अलबरूनी। अलबरूनी महमूद गजनवी के दरबार में एक विद्वान था। वह भारत आक्रमण के समय भारत महमूद गजनवी के साथ आया था। औरंगजेब किस वाद्य यंत्र को बजाने में निपुण था? ऑप्शन ए वीणा, बी सितार, सी ढोलक या डी तबला। जो इसमें सही है वो क्या होगा? वीणा। औरंगजेब वीणा बजा लेता था, लेकिन उसने राज्य में संगीत पर रोक लगा दी थी। किसके कारण? क्योंकि वह इस्लाम के शरीयत के अनुसार कानून चला रहा था और इस्लाम में नाच गाना, वाद्य यंत्र बजाना और सुनना हराम है। इल्तुतमिश द्वारा 175 ग्राम का जारी किया सिक्का किस धातु का था? ऑप्शन ए सोना, ऑप्शन बी चांदी, ऑप्शन सी तांबा या ऑप्शन डी लोहा। तो यहाँ जो सही है वो है ऑप्शन बी चांदी। इल्तुतमिश ने चांदी का टंका तथा तांबे के जीतल चलाया, जो पूरी तरह से अरबी सिक्के थे। इसमें चांदी का सिक्का जो चला वो 175 ग्राम का था। कितने का था? 175 ग्राम। मलेबिद और वेल्लूर के मंदिर किस वंश के राजाओं ने बनवाए थे? Option A Kakatiya, option B Hoysala, option C Chalukya, option D Vijayanagar. जो यहाँ सही है वो है होयसल। मलेबिद और वेल्लूर के जो मंदिर हैं वो होयसल वंश द्वारा बनवाए गए थे। फिर यहाँ यही मलेबिद और वेल्लूर के मंदिर किस राजाओं द्वारा बनवाए गए थे? तो यहाँ भी सही है हमारा ऑप्शन वेल्लूर। नेक्स्ट है, निम्न में से निम्न में से सही क्रम क्या है? तुगलक, खिलजी, मुगल, लोदी, लोदी खिलजी मुगल तुगलक, तुगलक खिलजी लोदी गुलाम, गुलाम खिलजी तुगलक लोदी। यही हमारा सही ऑप्शन है। कौन सा? डी। आप जैसा जानते हैं, यदि आपने लेक्चर पढ़ रखे हैं तो आपने पढ़ा होगा कि पहला वंश गुलाम आया, फिर खिलजी आए, फिर तुगलक आए और फिर लोदी आया। जैसा पहला शासक पूछा जाए सल्तनत का तो कुतुबुद्दीन ऐबक है, जिसने गुलाम वंश की स्थापना की। अंतिम पूछा जाए कौन है तो इब्राहिम लोदी है, जिसे बाबर के हाथों मृत्यु प्राप्त हुई। दिल्ली सल्तनत में कुल पांच वंशों का राज्य रहा है। इसमें गुलाम वंश 1206 से 1290 तक रहा, खिलजी वंश 1290 से लेकर 1320 तक रहा, तुगलक वंश 1320 से लेकर के 1414 तक रहा। और यदि हम पूछें कि सैयद वंश भी बीच में रहा, सैयद वंश 1414 से 1451 तक रहा और लोदी वंश जो है हमारा अंतिम वंश है, ये हमारा 1451 से लेकर के 1426 तक रहा। तो इस हिसाब से गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद और लोदी वंश रहे। 1576 का वर्ष किस युद्ध के लिए प्रसिद्ध है? 1576 जो है किस वार के लिए फेमस है? ऑप्शन ए हल्दी घाटी का युद्ध, तराइन का युद्ध, पानीपत का युद्ध या इनमें से कोई नहीं। तो ये जो प्रसिद्ध है वो किसके लिए है? हल्दी घाटी के युद्ध के लिए प्रसिद्ध है, जो राणा प्रताप और अकबर के मध्य हुआ था। किसके मध्य हुआ? राणा प्रताप और अकबर के मध्य। किंतु अकबर की तरफ से अकबर नहीं आए थे, इनके सेनापति कौन थे? तो मान सिंह आए थे युद्ध लड़ने के लिए। तो आप ये भी कह सकते हैं कि राणा प्रताप और मान सिंह के बीच हुआ था, या अकबर के सेनापति मान सिंह के बीच हुआ था, या राणा सांगा और अकबर के बीच हुआ था, वो ऑप्शन पर निर्भर करेगा। पानीपत का तीसरा युद्ध किसके बीच हुआ? ऑप्शन ए राजपूत और मराठा, बी राजपूत और अफगान, सी अफगान और मुगल, डी मराठा और अफगान। इसमें सही जो है वो है डी मराठा और अफगानों के मध्य पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया। पानीपत का तीसरा युद्ध सदाशिव भाऊ की मराठा सेना और अहमद शाह अब्दाली की अफगान सेना, जिसमें मराठों की हार हुई और उनके 60 से 70 हजार सैनिक मारे गए मारे गए और उनके योग्य योद्धा भी मारे गए। इसमें अफगानों का रुहेला अवधों का साथ दिया, जिसमें मराठों को राजपूत और जाटों के साथ प्राप्त नहीं हो सका।
आगरा की कौन सी इमारत मास्को के सेंट कैथेड्रल की तरह है? कौन सी सेंट कैथेड्रल की तरह है? बहुत बढ़िया प्रश्न है। ऑप्शन ए है मोती मस्जिद, बी है ताजमहल, सी लाल किला या डी एतमादुद्दौला का मकबरा। जो इसमें सही है वो है मोती मस्जिद, जो सेंट कैथेड्रल की तरह बनी हुई है मास्को के, मास्को रूस की राजधानी है। बहमनी साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? Option A Gulbarga, B Berar, C Ahmednagar या डी हम्पी। तो जो इनकी राजधानी थी बहमनी साम्राज्य की वो थी गुलबर्गा। बहमनी साम्राज्य की राजधानी गुलबर्गा, जिसे 1425 ईस्वी में बदलकर बीदर कर दिया गया था। क्या कर दिया गया था? बीदर, 1525 ईस्वी में बदल, सॉरी 1425 ईस्वी में बदलकर। निम्नलिखित में वीणा कौन बजाता था? Option A Akbar, B Jahangir, C Shahjahan या डी औरंगजेब। तो जो इसमें सही है वो है हमारा औरंगजेब, जबकि इन्होंने दरबार में संगीत पर प्रतिबंध लगा रखा था। तुंगभद्रा के तट पर कौन सा साम्राज्य विकसित हुआ? Option A Vijayanagar, B Bahmani, C Chalukya या डी चोल। जो यहाँ सही है वो कौन सा है? विजयनगर। विजयनगर की स्थापना हरिहर और बुक्का नामक दो सगे भाइयों द्वारा की गई। यह मध्यकाल का सबसे बड़ा हिंदू साम्राज्य था। सड़क ए आजम किन शहरों को जोड़ती थी? Option A Agra Delhi, option B Agra Kabul, option C Agra और सासाराम, ऑप्शन डी सासाराम और देवगिरी। जो इसमें सही है वो सी है, आगरा और सासाराम। सड़क ए आजम का निर्माण शेर शाह सूरी ने कराया था और उसने अपनी राजधानी आगरा और गृहनगर सासाराम के बीच बनवाया था। चूँकि ये बिहार का ही रहने वाला था, इस कारण से सासाराम में ही शेर शाह सूरी का मकबरा भी है। निम्नलिखित में से किसकी हत्या उसके बेटे ने की? Option A Rana Kumbha, option B Rana Pratap, option C Rana Uday Singh, option D Rana Sanga. तो जो यह सही है वो ऑप्शन ए है, राणा कुंभा की मृत की हत्या उनके पुत्र ने की।
राणा कुंभा ने चित्तौड़ का विजय स्तंभ किस युद्ध के विजय के बाद बनवाया? ऑप्शन ए है सारंगपुर का युद्ध, चित्तौड़ का युद्ध, मंदसौर का युद्ध, गोडुंगा गोगुंडा का युद्ध। किसके बाद बनवाया? जो इसमें सही है वो है ऑप्शन ए सारंगपुर के युद्ध के बाद विजय स्तंभ, चित्तौड़ का विजय स्तंभ बनवाया गया। ये जो विजय स्तंभ है ये सैंतीस मीटर ऊंचा है और इसे मेवाड़ नरेश राणा कुंभा ने महमूद खिलजी के नेतृत्व वाली मालवा और गुजरात की सेना पर विजय के रूप में बनवाया था। और ये जो बना है इसका सन लगभग 1442 से लेकर के चौदह सौ उनचास के मध्य माना जाता है। जोधपुर के निकट ओसियां नामक शहर किस वंश के राजपूत राजाओं ने विकसित किया था? जोधपुर के निकट ओसियां नामक शहर किस राजवंश के राजाओं ने विकसित किया था? ऑप्शन ए है परमार, बी प्रतिहार, सी राष्ट्रकूट या डी चौहान। तो जो यहाँ सही है वो है ऑप्शन बी प्रतिहार। ओसियां शहर जोधपुर के निकट प्रतिहार वंशी राजपूतों द्वारा विकसित किया गया था। यहाँ नागभट्ट, मिहिर भोज जैसे राजपूत राजाओं द्वारा बनवाए गए मंदिर भी हैं। कृष्णदेवराय के क्षेत्र में वर्तमान में के किस प्रदेश में हिस्सा नहीं थे? कृष्णदेवराय के क्षेत्र के वर्तमान के किस प्रदेश के हिस्से नहीं थे? तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र। जो सही है वो है ऑप्शन डी महाराष्ट्र। कृष्णदेवराय विजयनगर साम्राज्य के सबसे महान राजा थे। उनका जो शासन था वह वह तमिलनाडु, जोधपुर के निकट ओसियां शहर की जो स्थापना की थी, सॉरी कृष्णदेवराय किसमें नहीं है तो महाराष्ट्र होगा यहाँ सही। और फिर है हाँ, पूर्व पश्चिम समुद्र दिशावर की उपाधि किसे धारण की? पूर्व पश्चिम समुद्र दिशावर की उपाधि किसने धारण की? ऑप्शन ए है हरिहर प्रथम, ऑप्शन बी समुद्रगुप्त प्रथम, सॉरी समुद्रगुप्त, कृष्णदेवराय और हरिहर द्वितीय। ये उपाधि जो धारण की वो हरिहर प्रथम द्वारा धारण की गई। हरिहर प्रथम ने तुंगभद्रा के दक्षिण के राज्य पर अधिकार कर लिया था और उसने पूर्व पश्चिम समुद्र सावर की उपाधि धारण की और पश्चिम दिशा के समुद्र का स्वामी भी बना।
फारसी इस्लामिक विद्वान कमालुद्दीन अब्दुर्रज्जाक इब्न इशाक समरकंदी ने 1440 के दशक में किस भारतीय शहर की यात्रा की? Option A Calicut, option B Delhi, option C Agra, option D Jaunpur. Kamaluddin ने जो जो यात्रा की वो कालीकट की की। कालीकट भारत के मालाबार तट पर स्थित शहर है। उसने कालीकट की संस्कृत के बारे में कोई उपयोगी कई उपयोगी लेख भी लिखे हुए हैं। रुकैया बेगम किस मुगल शासक की पत्नी थी? Option A Humayun, option B Akbar, option C Jahangir या ऑप्शन डी शाहजहां। जो इसमें सही है वो है ऑप्शन बी अकबर। रुकैया बेगम मुगल शासक अकबर की पत्नी थी, जो पंद्रह सौ सत्तावन से लेकर 1605 ईस्वी तक अकबर की पत्नी रहीं। रुकैया बेगम के पिता हसन मिर्जा अकबर के चाचा और हुमायूं के सबसे छोटे भाई थे। रजिया सुल्तान किसकी पत्नी थी? Altunia, option B Iltutmish, option C Balban, option D इनमें से कोई नहीं। जो सही है वो है अल्तुनिया। बारह सौ तिरानवे में मार्को पोलो ने किस भारतीय राज्य की यात्रा की थी? Option A Pandya, option B Hoysala, option C Kakatiya. जो यहाँ सही होगा वो है ऑप्शन बी होयसल वंश की स्थापना की बारह सौ तिरानवे में। यहाँ के धन संपदा आदि के विस्तार का उल्लेख भी किया है। खिज्र खान ने किस वंश की स्थापना की? Option A Khilji, option B Tughlaq, option C Sayyid या ऑप्शन डी गुलाम। तो खिज्र खान ने सैयद वंश की स्थापना की, जिसकी स्थापना 1414 ईस्वी में की गई। ग्रांड ट्रंक रोड का पुनर्निर्माण किसने करवाया? बहुत बढ़िया प्रश्न है। निर्माण तो सबको पता, शेरशाह सूरी। अगर पुनर्निर्माण पूछ ले तो कौन सा सही होगा? तो यहाँ पर पुनर्निर्माण में भी शेरशाह सूरी ही सही होगा। ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण जो हुआ वो हुआ था मौर्य काल में। कब हुआ? ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण कब हुआ था? तो मौर्य काल में हुआ, पहली बात। कई बुकों में ये लिखा है कि इसका निर्माण शेरशाह सूरी ने कराया, लेकिन इसे इसका जो पुनर्निर्माण है वो शेरशाह सूरी ने करवाया। निर्माण इसका मौर्य युग में हुआ था। तब कच्ची सड़क थी और इसने इसे पक्की करा दिया था। नेक्स्ट है, तलीकोटा का युद्ध किस वर्ष हुआ या तालीकोटा का युद्ध किस वर्ष हुआ? ऑप्शन ए पंद्रह सौ पैंसठ, ऑप्शन बी पंद्रह सौ सड़सठ, ऑप्शन सी सोलह सौ छिहत्तर और ऑप्शन डी पंद्रह सौ सतहत्तर। जो सही है इसका ऑप्शन वो ए है, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ। तालीकोटा का युद्ध विजयनगर साम्राज्य और डेक्कन सल्तनत के संयुक्त सेनाओं के बीच पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ, जिसमें विजयनगर के सेनापति सदाशिवराव की हार हुई। अगर जो पूछा जाए तालीकोटा के युद्ध में कौन सा व्यक्ति हारा, तो सदाशिव राय की हार हुई। औरंगजेब के समय राजपूत विद्रोह कब हुआ? ऑप्शन ए सोलह सौ उनसठ ईस्वी, सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी, सोलह सौ उन्यासी ईस्वी या सोलह सौ अट्ठानवे ईस्वी। तो याद रखेंगे जो हुआ वो हुआ sixteen seventy nine, means option C सही। राजपूतों द्वारा विद्रोह हिंदुओं पर जजिया कर लगाने के कारण हुआ था। शाहजहां की मृत्यु कब हुई? ऑप्शन ए सोलह सौ अट्ठावन, ऑप्शन बी सोलह सौ साठ, ऑप्शन सी सोलह सौ बासठ या ऑप्शन डी सोलह सौ छाछठ ईस्वी। तो जो इसमें सही है वो है ऑप्शन डी 1666। आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दें। शाहजहां को उनके पुत्र औरंगजेब ने सोलह सौ अट्ठावन में कैद कर दिया था। सोलह सौ अट्ठावन में कैद में डाल दिया और वो आठ साल कैद में रहने के बाद और छाछठ में मर गए। पालखेड़ा का युद्ध कब हुआ? पालखेड़ा का युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी, सत्रह सौ बीस ईस्वी, सत्रह सौ इक्कीस ईस्वी या सत्रह सौ चौबीस ईस्वी। जो इसमें सही है वो है ऑप्शन ए सत्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी। पालखेड़ा का युद्ध बाजीराव और हैदराबाद के निजामुल मुल्क के बीच हुआ था, जो सत्रह सौ अट्ठाईस में हुआ और इसमें निजाम की बुरी तरह पराजय हुई।
शनिवार खेड़ा किस वंश से संबंधित है? शनिवार खेड़ा किस राजवंश से संबंधित है? ऑप्शन ए है मुगल, बी मराठा, सी विजयनगर और डी होयसल। जो इसमें सही है वो है मराठा। शनिवार खेड़ा मराठाओं के पेशवाओं के बैठने का स्थान था और इसका विकास पेशवा बाजीराव प्रथम ने किया था। बाजीराव प्रथम ने किया था। क्लियर। नेक्स्ट है, कौन से मुगल राजा के दरबार में हिंदुओं से ज़्यादा मुस्लिम मनसबदार थे? हिंदुओं से ज़्यादा मुस्लिम मनसबदार थे। Option A Akbar, B Jahangir, C Shahjahan और डी औरंगजेब। ये क्वेश्चन हिंदू से ज़्यादा मुस्लिम मनसबदार थे। ये क्वेश्चन कुछ थोड़ा गलत है, इसमें मुस्लिमों से ज़्यादा हिंदू मनसबदार होना चाहिए था, तो ऑप्शन सही होता डी औरंगजेब। चलिए, जब्ती प्रथा और दहसाला प्रथा किसने शुरू करवाया था? Option A Alauddin Khilji, B Todarmal, C Man Singh या डी इब्राहिम लोदी। जो शुरू कराया जब्ती वो किसने कराया? टोडरमल। टोडरमल अकबर के नवरत्नों में से एक थे। उनका मुख्य कार्य राजस्व का कार्य देखना था। जब्ती और दहसाला प्रथा टोडरमल ने शुरू कराई। किसने अपने भाई उलूग खां और नुसरत खान को गुजरात आक्रमण के लिए भेजा? Option A Alauddin Khilji, B Balban, C Iltutmish या डी रजिया सुल्तान। जो इसमें सही है वो है अलाउद्दीन खिलजी। उलूग खान और नुसरत खान को गुजरात पर आक्रमण के लिए अलाउद्दीन ने भेजा था। मीनाक्षी मंदिर का निर्माण किस काल में हुआ? Option A Pandya, option B Chola, option C Chera या ऑप्शन डी होयसल। जो इसमें सही है वो है ऑप्शन ए पांड्यवंश। पांड्यवंश ने मीनाक्षी मंदिर का निर्माण कराया। यह मदुरै में है जो पांड्यवंश की राजधानी थी। जो मीनाक्षी मंदिर है वो कहाँ है? तो मदुरै में है। ये राजधानी हुआ करती थी पांड्यवंश की। चांदी का टंका और तांबे का जीतल किसने चलवाया? Option A Qutubuddin Aibak, Iltutmish, Alauddin Khilji या बलबन। तो जो चलाया था वो किसने चलाया? इल्तुतमिश ने चांदी का टका और तांबे के जीतल चलाया। ये भारत में पहले शुद्ध अरबी सिक्के थे जो इल्तुतमिश ने चलवाए थे।
तैमूर ने भारत पर आक्रमण किसके समय किया? Option A Muhammad Muhammad Shah Tughlaq, option B Alauddin Khilji, option C Khizr Khan, option D इनमें से कोई नहीं। जो इसमें सही है वो होगा महमूद शाह तुगलक के समय किया और सन था तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी। इक्ता प्रथा का अंत किसने किया? Option A Alauddin Khilji, B Balban, C Akbar, D Muhammad bin Tughlaq. जो खत्म किया वो किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। इस प्रथा को शुरू किया था इल्तुतमिश ने और इसके अंतर्गत सैनिकों और राज्य अधिकारियों के वेतन के बदले भूमि दी जाती है। इक्ता प्रथा में सैनिक को और राज्य के अधिकारियों को वेतन न देकर उसके बदले भूमि दी जाती है। ओसियां का मंदिर किसने बनवाया? ऑप्शन ए है Gurjar Pratihara, option B Parmar, option C Chalukya, option D इनमें से कोई नहीं। जो इसमें सही है वो है गुर्जर प्रतिहार। इसमें प्रतिहार राजवंशी राजाओं ने बनवाए थे। ये मंदिर है नागभट्ट प्रथम, मिहिर भोज, नागभट्ट द्वितीय द्वारा बनवाए गए। चंगेज खान का समकालीन कौन था? Option A Iltutmish, B Qutubuddin Aibak, C Alauddin Khilji या डी बलबन। तो इसमें जो सही होगा वो होगा ए इल्तुतमिश। प्राथमिक मध्यकाल के दौरान जेका जेजा जेजाक भुक्ति किस जगह को कहा जाता था? Option A Bundelkhand, B Rohilkhand, C Malwa या डी इनमें से कोई नहीं। तो जेजाक भुक्ति जो कहते थे वो कहा जाता था बुंदेलखंड को। मुगल काल में न्याय का सर्वोच्च अधिकारी कौन था? ऑप्शन ए काजी काजी अल कुजात, मनसबदार, काजी अलहत या इनमें से कोई नहीं। तो जो इसमें सही है वो है काजी अल कुजात को सर्वोच्च न्याय अधिकारी कहा जाता था। जहांगीर के दरबार में ब्रिटेन के शासक जेम्स प्रथम का कौन सा कौन सा राजदूत आया? Option A Thomas Roe, option B James Hay, option C Thomas Howard, option D इनमें से कोई नहीं। जो सही है वो होगा option A Thomas Roe. Thomas Roe आया था जो व्यापारिक अनुमति लेने के लिए जहांगीर के दरबार में आया था।
मुगल शासक मोहम्मद शाह को किस नाम से जाना जाता है? ये आंसर आपको पता होगा तो जरूर बताएं। ऑप्शन ए साहिब खबर, option B Rangila, option C पागल बादशाह, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जो सही है वो है रंगीला बादशाह। मुगल राजा शाह आलम द्वितीय का असली नाम था? Option A Alamgir, option C Ali Gauhar, option C Juna Khan या ऑप्शन डी रोशन अख्तर। जो इसमें सही है वो है अली गौहर। मोहम्मद शाह, शाह आलम द्वितीय का असली नाम जो था वो क्या था? अली गौहर। ये इस नाम से उपाधि पे बैठा था। मोहम्मद मुगल शासक का असली नाम क्या था? तो रोशन अख्तर। हाँ चलिए, अलाई दरवाजा को किसने बनवाया? अलाई दरवाजा को किसने बनवाया? Option A Qutubuddin Aibak, B Alauddin Khilji, C Iltutmish या डी इनमें से कोई नहीं। जिसमें सही है वो होगा अलाउद्दीन खिलजी। बीजापुर सल्तनत की स्थापना किसने की? Option A Yusuf Adil Shah, option B Murad द्वितीय, ऑप्शन सी महमूद द्वितीय, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जो स्थापना की थी वो किसने की? यूसुफ आदिल शाह ने बीजापुर सल्तनत की स्थापना की। बाबरनामा मूल रूप से किस भाषा में लिखी हुई है? ऑप्शन ए फारसी, ऑप्शन बी चगताई, ऑप्शन सी मंगोली, ऑप्शन डी अरबी। बाबर बाबरनामा का जो लिखावट है वो है तुर्की भाषा में, लेकिन इसमें जो मूल रूप से कहा है, क्योंकि जो बाबर था वो चगताई भाषा बोलता था, इसलिए ये मूल रूप से चगताई भाषा में लिखी है। और इसका अबुल फजल ने फारसी में तुजुके बाबरी नाम से अनुवाद किया है। इसकी रचना खुद बाबर ने की थी। मंगोलों के सबसे ज्यादा आक्रमण किसके काल में हुए? Option A Iltutmish, option B Balban, option C Alauddin Khilji या ऑप्शन डी जलालुद्दीन फिरोज। जो इसमें सही है वो है अलाउद्दीन खिलजी। कुतुब मीनार का नाम किसके नाम पर रखा गया? बहुत बढ़िया और बड़ा सरल प्रश्न है। Option A Bakhtiyar Kaki, option C Qutubuddin Aibak, option C Iltutmish, D इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका नाम रखा गया था वो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर रखा गया, जो एक सूफी संत थे, और इसका निर्माण पूर्ण करवाया था वो इल्तुतमिश द्वारा कराया गया।
पूरी तरह से अरबी सिक्के भारत में सर्वप्रथम किसने चलवाए? तो जो ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक, बी इल्तुतमिश, जो कि सही है। कुलीन प्रथा को बंगाल में किसने शुरू किया? Option A Hemant Sen, option B Ballal Sen, option C Sursen या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। कुलीन प्रथा शुरू करने वाले वल्लाल सेन थे। वल्लाल सेन बंगाल का एक सेन वंश का राजा था जिसने बंगाल में कुलीन प्रथा शुरू की और इसे बढ़ाया। गुजरात के राजा भीमदेव द्वितीय ने किस आक्रमणकारी को हराया था? Option A Mahmud Ghaznavi, option B Mohammad Ghori, option C Aljunaid, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसने मोहम्मद गोरी को हराया था भीम द्वितीय ने। अबू पर्वत के पास मोहम्मद गोरी को भीम द्वितीय ने हराया और उसका मार्गदर्शन उसकी माँ कायमा देवी, ये एक बड़ी बात है, कायमा देवी के नेतृत्व में या मार्गदर्शन में हराया था और मोहम्मद गोरी को पकड़ लिया गया, किंतु बाद में छोड़ दिया गया था भीम द्वितीय के द्वारा। चर्यापद की रचना किसने की? Option A Yogacharya, option B Mahasiddha, option C Sakyapa, option D Charya Purush. जो इसकी स्थापना की वो की थी महासिद्ध ने। चर्यापद की रचना दसवीं शताब्दी में हुई। यह एक बौद्ध ग्रंथ है और इसकी रचना जो हुई थी वो जिस वंश के दौरान हुई और कई बार पूछा गया है UPSC में, तो पाल वंश के दौरान हुई। उस समय पाल वंश था। सोलंकी वंश की राजधानी कहाँ थी? Option A Veraval, option B Anhilwara, option C Bharuch या ऑप्शन डी कर्णावती। जो इसका सही है वो है अहिलवाड़। सोलंकी गुजरात, सोलंकी वंश गुजरात राज्य में है था और यह इसकी राजधानी अहिलवाड़ा थी और इसके सर्वश्रेष्ठ जो शासक थे उनका नाम था मूलराज। आल्हाखंड किस युद्ध से संबंधित है? ऑप्शन ए महोबा का युद्ध, ऑप्शन बी चंदावर का युद्ध, ऑप्शन सी तराइन का प्रथम युद्ध, ऑप्शन डी तराइन का द्वितीय युद्ध। आल्हाखंड महोबा के युद्ध से संबंधित है। आल्हाखंड में परदी देव या परमल के पृथ्वीराज चौहान से ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में हुए युद्ध का वर्णन है। इसकी रचना जगनिक ने की थी। जगनिक, आल्हाखंड की रचना किसने की? तो जगनिक द्वारा, जो कवि थे इनके दरबारी।
1725 ईस्वी में अरब आक्रमणकारियों द्वारा नष्ट हो जाने के बाद दोबारा सोमनाथ मंदिर किसने बनवाया? Option A Mihir Bhoj, option B Nagabhata प्रथम, ऑप्शन सी नागभट्ट द्वितीय, ऑप्शन डी भीम द्वितीय। जो इसमें सही है वो है नागभट्ट द्वितीय ने। यह सात सौ पच्चीस में आक्रमणकारी सोमनाथ मंदिर को तोड़ दिया, जिसे नागभट्ट द्वितीय ने आठ सौ पंद्रह ईस्वी में बनवाया। इसे एक हज़ार चौबीस ने महमूद गजनवी ने दोबारा तोड़ दिया। एक हज़ार चौबीस में महमूद गजनवी ने फिर से तोड़ दिया। राजपूतों ने किस आक्रमण, किस अरब आक्रमणकारी की सेना को हरा दिया था? Option A Al Junaid, option B Mahmud Ghaznavi, option C Muhammad bin Qasim, option D इनमें से कोई नहीं। जो सही है वो है अल जुनैद। गुर्जार प्रतिहार वंश के राजपूत राजा नागभट्ट प्रथम ने युद्ध में अरब आक्रमणकारी अल जुनैद को हराकर और वापस भेज दिया था। निम्नलिखित राजपूत वंशों में कौन सा अग्निकुल से नहीं है? Option A Pratihara, option B Parmar, option C Chauhan या ऑप्शन डी कछवाहा। कौन सा नहीं है अग्निकुल से? तो उसमें सही होगा डी ऑप्शन कछवाहा। अग्निकुल से संबंधित जो हैं वो हैं चौहान, चौहान, परमार, प्रतिहार और चालुक्य। ये तीन, ये चार हैं जो अग्निकुल से संबंधित हैं। तो तीन तो आपके सामने हैं, प्रतिहार, परमार, चौहान और चौथा है चालुक्य। ये अग्निकुल के हैं, इसके अलावा जो बाकी हैं वो अग्निकुल के नहीं हैं। तो इसमें डी ऑप्शन सही है, नहीं पूछा है कछवाहा। चचनामा कहाँ के इतिहास से संबंधित है? Option A Kashmir, option B Sindh, option C Gujarat और ऑप्शन डी राजस्थान। चचनामा कहाँ के इतिहास से संबंधित है? तो इसमें बी सही है, सिंध। मनसबदारी प्रथा कहाँ से ली गई है? Option A Morocco, option B Mongolia, option C Iran और ऑप्शन डी इराक। जो ये मनसबदारी प्रथा ली गई है वो कहाँ से ली गई है? मंगोलिया से। मंगोल मनसबदारी प्रथा मुगल काल में चली। किसके काल में चली? तो ये मुगल काल में शुरू की गई थी और मूल रूप से मंगोलिया की है ये। और इसकी भारत में जो शुरुआत की वो किसने की? तो अकबर ने। क्लियर? मनसबदारी प्रथा मंगोलिया की है। किस वंश ने शुरू की? मुगल ने। किस शासक ने शुरू की? अकबर ने। तो आपके यहाँ से तीन चार प्रश्न क्लियर होते हैं।
पहली बार किस मुस्लिम राजा ने हज यात्रा राज्य खर्चे पर करने का ऐलान किया था? Option A Akbar, B Aurangzeb, C Alauddin Khilji, D इनमें से कोई नहीं। तो ये जो ऐलान किया सबसे पहले वो किसने किया था? अकबर ने। विजयनगर साम्राज्य में सर्वाधिक आयात की जाने वाली वस्तु क्या थी? सर्वाधिक आयात मतलब बाहर दूसरे देश भेजे जाने वाली वस्तु क्या थी? सोने के आभूषण, रुई, घोड़े या नाव। जो इसमें सही है वो क्या है? घोड़े। सर्वाधिक घोड़े आयात किए जाते थे। दिल्ली सल्तनत के दौरान बरीद किसे कहा जाता था? ऑप्शन ए समाचार वाहक या जासूस, बी दुकानदार, सी व्यापारी या डी कलाकार। तो जो बरीद कहा जाता था वो समाचार वाहक या जासूस को कहते थे। फिरोज शाह तुगलक ने किस पुस्तक की रचना की? Option A Futuhat e Firoz Shahi, option B Tarikh e Firoz Shahi, D Kitab Firoz Shahi, C Kitab Firoz Shahi, D इनमें से कोई नहीं। तो जो सही है वो ए है, फुतुहत ए फिरोज शाही की रचना फिरोज शाह तुगलक ने की। किसानों पर सिंचाई कर किसने लगाया? Option A Muhammad bin Tughlaq, B Firoz Shah Tughlaq, D Alauddin Khilji, sorry C Alauddin Khilji, D इनमें से कोई नहीं। जो सही है वो बी है, फिरोज शाह तुगलक। उसने ही सबसे पहले सिंचाई कर लगाया था। अरबों के सिंध आक्रमण के दौरान बहुत से हिंदुओं का जबरन धर्मांतरण किया गया। वो किस अधिकार से वापस हिंदू धर्म में आए? ऑप्शन ए याज्ञवल्क्य स्मृति, पराशर स्मृति, देवल स्मृति या व्यास स्मृति। इसमें सी ऑप्शन सही है, देवल स्मृति। मोहम्मद बिन कासिम ने 712 में सिंध पर आक्रमण किया, तब वहां के कई हिंदुओं को इस्लाम धर्म परिवर्तित किया गया। फिर देवल ऋषि ने उनका शुद्धिकरण कराया और वापस हिंदू बनाया। तो याद रखना कौन है? देवल ऋषि। मुगल राज्य में काजी अल कुजात कौन था? ऑप्शन ए वित्त मंत्रालय का प्रमुख, ऑप्शन बी राजस्व का सर्वोच्च अधिकारी, सी न्याय का सर्वोच्च अधिकारी या डी सेनापति। जो इसमें सही है वो है न्याय का सर्वोच्च अधिकारी। बीजापुर के आदिल शाह वंश के सेनापति अफजल खान का असली नाम क्या था? Option A Abdul Bhatri, option B Shamsuddin, option C Mohammad Khan, D इनमें से कोई नहीं। जो इसमें सही है वो है अब्दुल भटरी।
नेक्स्ट है, दीन इलाही कब चलाया गया? दीन ए इलाही कब चलाया गया? ऑप्शन ए पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी, पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी, पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी, पंद्रह सौ बयासी ईस्वी। जो इसमें सही है वो है 1582, डी ऑप्शन पंद्रह सौ बयासी ईस्वी। अकबर ने दीन इलाही धर्म चलाया, यह धर्म जो चलाया गया वो पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में। नेक्स्ट है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? Option A Ajmer, option B Jaipur, C Jodhpur और डी बीकानेर। जो इनकी चिश्ती की जो दरगाह है वो कहाँ है? अजमेर में है। मोइनुद्दीन चिश्ती एक सूफी संत थे, इनकी दरगाह राजस्थान के अजमेर में है। विट्ठल स्वामी का मंदिर किसने बनवाया? ऑप्शन ए राजा राम राय, सदाशिव राय, कृष्णदेव राय या हरिहर राय। जो सही है वो है कृष्णदेव राय ने बनवाया, जिसे कृष्णदेव राय के साम्राज्य में ये मंदिर बना। इनका शासन 1509 से लेकर 1530 तक चला। गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किसने किया? Option A Guru Arjan Dev, option B Guru Nanak, option C Guru Tegh Bahadur और ऑप्शन डी गुरु गोविंद सिंह। जिसमें सही है वो है गुरु अर्जुन देव। गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन गुरु अर्जुन देव ने किया। गुरु अर्जुन देव सिखों के पांचवें गुरु थे, जहां उन्हें जहांगीर ने खौलते तेल में डालकर मरवा दिया था। किसने मरवाया था? तो जहांगीर ने। दीवाने अमीर कोही विभाग की स्थापना किसने की? Option A Muhammad bin Tughlaq, option B Firoz Shah Tughlaq, option C Nasiruddin Mahmud, option D इनमें से कोई नहीं। यहाँ जो सही है वो है मोहम्मद बिन तुगलक। मुरीद किसे कहा जाता था? ऑप्शन ए सूफी संतों के शिष्य, ऑप्शन बी सूफी संतों को, ऑप्शन सी सूफी संतों के विचार मानने वाले राजा, डी सूफी संतों के गुरु। इसमें जो सही है वो है सूफी संतों के शिष्य। पादशाह गाजी किस मुगल सम्राट को कहा जाता था? Option A Akbar, B Jahangir, C Shahjahan और डी औरंगजेब। पादशाह गाजी जो कहा जाता था वो किसे कहा जाता था? जहांगीर को।
चंदावर का युद्ध किन राजाओं के बीच हुआ? ऑप्शन ए मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान, ऑप्शन बी पृथ्वीराज चौहान और जयचंद, ऑप्शन सी जयचंद और भीमदेव सोलंकी, ऑप्शन डी मोहम्मद गोरी और जयचंद। जो इसमें सही है वो है ऑप्शन डी मोहम्मद गौरी और जयचंद। चंदावर का युद्ध जो हुआ वो हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में, जो मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच हुआ था। इस युद्ध में लड़ते हुए जयचंद मारा गया था। गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ? ऑप्शन ए बीस अक्टूबर तेरह सौ सड़सठ, बीस अक्टूबर चौदह सौ सड़सठ, बीस अक्टूबर चौदह सौ उनहत्तर और बीस अक्टूबर पंद्रह सौ बाईस। कितना गजब है, सब में बीस अक्टूबर दिया है। तो जो यहाँ सही आंसर है वो है बीस अक्टूबर चौदह सौ उनहत्तर, जिसे आपको याद रखना है। बीस अक्टूबर तो याद रहेगा कि चौदह सौ उनहत्तर को गुरु नानक का जन्म हुआ और इस दिन प्रकाश वर्ष के रूप में मनाया जाता है। गुरु नानक जी का जन्मदिन प्रकाश उत्सव या प्रकाश दिवस के रूप में मनाया जाता है। मार्को पोलो किस राज्य के क्षेत्र में तेरहवीं सदी शताब्दी के अंत में भारत आया? Option A Pandya, option B Chola, option C Hoysala और ऑप्शन डी चेर। तो यहाँ जो सही होगा वो कौन सा होगा? पांड्य। मार्को पोलो पांड्य वंश में आया था भारत। मुल्क ए खादिम के नाम से कौन सा राज्य जाना जाता है था? ऑप्शन ए मराठा साम्राज्य, मैसूर साम्राज्य, मुगल साम्राज्य या सल्तनत। तो मुल्क ए खादिम नाम से मराठा साम्राज्य को जाना जाता था। ठीक है दोस्तों, यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आए हैं, आ रहे हैं तो लाइक करें, सारे क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताएं। यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी हमारी वीडियोस की। ठीक है दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।